Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SBL Nixocid Syrup & Tablets के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में ये मेडिकेशन को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके डोज के बारे में, किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है और जानेंगे उसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE and disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर। तब जो मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर्स के पीडीएफ एंड पीपीटीज आप PharmaRocks के ऐप ऊपर अफोर्डेबल प्राइस में एक्सेस कर पाओगे। तो डाउनलोड करिए PharmaRocks की, जहाँ पे आप, अ, मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज के बारे में, साइड इफ़ेक्ट्स, वार्निंग सभी के बारे में डिटेल में सीखेंगे PharmaRocks की ऐप ऊपर। तो दवाइयों की जो जानकारी आपको मिलेगी वो भी सरल भाषा में। तो डाउनलोड करिए ऐप और एक्सेस करिए ये कोर्स PharmaRocks की ऐप ऊपर। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए ऐप डाउनलोड करें कि जो Android ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं SBL Nixocid Syrup & Tablets के बारे में। तो ये जो है वो एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। तो यहाँ पे उसके मैन्युफैक्चर की भी डिटेल है कि एसबीएल लिखा हुआ है कि जो उसके मैन्युफैक्चर है कि जो होम्योपैथिक मेडिसिन है कि वर्ल्ड क्लास होम्योपैथी कहा जाता है। एंड ये मेडिकेशंस खासकर hyper acidity and stomach indigestion जैसी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। उसके कंटेनर के ऊपर भी आप देखोगे कि निक्सोसिड के ये जो टैबलेट्स है तो यहाँ पे इंडिकेशंस लिखे हुए कि हाइपर एसिडिटी एंड इनडाइजेशन में ये मेडिकेशन यूज़ किया जाता है और ये उसके टैबलेट्स का बॉक्स है। तो इसके जो मैन्युफैक्चर एसबीएल है, तो एसबीएल जो है वो एक leading homeopathic medicine manufacturing company है कि जो, अ, उसका हेडक्वार्टर्स हम देखें तो न्यू दिल्ली के अंदर है और ये बहुत सारे अलग-अलग रेंज की वर्ल्ड क्लास होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो मैन्युफैक्चर करता है। तो कुछ और जानते हैं एसबीएल के बारे में। तो यहाँ पे उनका कंपनी का लोगो आप देख सकते हैं कि एसबीएल की वर्ल्ड क्लास होम्योपैथी, और एसबीएल का जो फुल फॉर्म होता है, अ, शारदा बॉयरॉन लेबोरेटरीज जो उसका फुल फॉर्म होता है, जिसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और एक्टिविटीज़ जो है वो कंपनी की स्टार्ट हुई थी 1983 के अंदर। तो काफ़ी पुरानी फा-, ये कंपनी है कि जो होम्योपैथिक मेडिसिन्स को मैन्युफैक्चर करता है। तो ये जितने भी अलग-अलग होम्योपैथिक मेडिसिन्स है कि उनके जेनेरिक वर्जन्स होते हैं, सिंगल रेमेडी, उनके कॉम्बिनेशंस कि जो अलग-अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है।
तो कंटेंट के बारे में समझे कि जो एसबीएल ने जो निक्सोसिड सिरप बनाया है, साथों साथ निक्सोसिड के टैबलेट भी है कि जो कोई पर्सन टैबलेट नहीं ले पाता तो उनके लिए सिरप भी अवेलेबल है और सिरप जिसको नहीं यूज़ करनी तो उनके लिए टैबलेट ही भी है, तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसके कंटेंट के बारे में समझे कि कौन से इंग्रेडिएंट हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं हर्बल इंग्रेडिएंट वो है नेत्रम फॉस्फोरिकम। तो नेत्रम फॉस्फोरिकम जो है वो उसके अंदर एक ऐड है। सेकंड हम देखें तो कार्बो वेजिटेबिलिस जो कहा जाता है ये भी उसके अंदर ऐड है। तीसरा इंग्रेडिएंट हम देखें तो वो है लाइकोपोडियम और चौथा इंग्रेडिएंट है यहाँ पे जो आप देख रहे हैं वो है रोबिना स्यूडोकेकिया। तो ये चार मेन ऐसे इंग्रेडिएंट है कि जो होम्योपैथिक मेडिसिन कही जाती है, जो निक्सोसिड सिरप के अंदर या फिर उसके टैबलेट के अंदर एज अ मेन कंटेंट जो है वो ऐड किया गया कि जो हम एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट कहते हैं या फिर जो मेन दवाई कहते हैं मेडिसिन, तो ये चार हर्बल होम्योपैथिक दवाइयाँ ये कॉम्बिनेशन के अंदर अवेलेबल है कि जो निक्सोसिड तो उसका ब्रांड नेम है, बट ये चार जो है उसके अंदर रहे मेन मेडिकेशन से कि जो आपको जो स्टमक इंडाइजेशन या फिर हाइपर एसिडिटी के अंदर जो है वो काफ़ी रिलीफ देते हैं। तो उसके बेसिक यूज़ समझे तो आप कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो जब खाना खाने के बाद अथवा तो पेट खाली रहने से जब पेट के बीच में जो दर्द होता है कि यहाँ पे आप देखो कि पेट समझो कि आपका खाली है या फिर खाना खाने के बाद यहाँ पे आपको पेट के अंदर सेंटर में जो दर्द होता है, पेट के बीच में जो दर्द होता है, उसके इलाज में ये आप यूज़ कर सकते हैं। सेकंड, आपको पेट में जो है वो जलन हो रही है कि इस तरह से हार्ट बर्न जैसा आपको फील हो रहा है। फिर अम्लता महसूस करना, अम्लता जिसको हम कहते हैं एसिडिटी, कि एसिडिटी जैसा आपको फील होता है कि एसिडिटी मतलब कि एसिड जो है वो इंक्रीज हो रहा है ऐसा आपको फील हो रहा है। फिर कई बार पेट फूल जाता है गैस के कारण, तो पेट फूलने की जो समस्या होती है, जी मचलना की जिसे हम नोजिया कहते हैं और उसके बाद वॉमिटिंग भी हो जाती है। फिर पेट और सीने में जलन महसूस होना कि आपको सीने में भी जलन जो है वो महसूस होगी, पेट में भी जलन महसूस होगी, हृदय में जलन जैसा महसूस होता है और खट्टी डकारें आना। तो ये सब अलग अलग सिम्टम्स जो है जब आपके जीआई ट्रैक के रिलेटेड डेवलप होते हैं कि जो हमारा पाचन तंत्र है, तो पाचन तंत्र से जुड़ी ये सब जो समस्याएं होती है तो उसके इलाज के अंदर या फिर उसको प्रिवेंट करने के लिए और उसको ट्रीट करने के लिए निक्सोसिड के सिरप या फिर टैबलेट यूज़ कर सकते हैं। सिम्टम्स हम समझे तो बर्निंग सेंसेशन इन स्टमक, कि आपके स्टमक के अंदर आपको बर्निंग सेंसेशन जैसा फील होता है।
और उसके कारण क्या होता है कि कई बार आपकी एपेटाइट लॉस हो जाती है, मतलब कि खाना खाने का मन नहीं होता, भूख कई बार कम हो जाती है, ऐसा फील होता है, या फिर भूख हो तो भी आप खाने का अवॉइड करते हैं एसिडिटी के कारण, तो ये प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है। फिर बर्निंग स्टमक, कि स्टमक के अंदर जो है वो बर्निंग हो रही है, कुछ जलन हो रहा है, ऐसा आपको फील होता है। फिर उसी के कारण एब्डोमिनल पेन भी होता है कि यहाँ पे स्टमक का जो एरिया है वहाँ पे आपको दर्द होता है काफ़ी। हाइपर एसिडिटी हो जाती है कि काफ़ी एक्सेसिव एसिड आपके बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होने लगता है। स्टमक इंडाइजेशन की तकलीफ, हार्ट बर्न जैसे हम कहते हैं, सॉर इरेक्टेशन मतलब कि जो खट्टी डकारें आना जो हम कहते हैं, वॉमिटिंग जैसा होना, ब्लोटिंग मतलब कि पेट फूल जाना। यहाँ पे आप देखो कि आपका जो स्टमक का एरिया है वहाँ पे गैस के कारण आपको ऐसा फील होता है कि ब्लोटिंग जैसा हो रहा है, पेट फूल गया है आपका, और फ्लैटुलेंस जैसा भी आप फील करते हैं, गैस्ट्राइटिस जैसा कंडीशन, और गैस्ट्रिक अल्सर या फिर पेप्टिक अल्सर। गैस्ट्राइटिस मतलब कि आपको सूजन जैसे देखने को मिल रही है आपके स्टमक के अंदर, या फिर वहाँ पे अल्सर जैसे कंडीशन फॉर्म हुई है। तो ये सभी के जो सिम्टम्स होते हैं या फिर उसके इलाज में भी ये निक्सोसिड के syrup as well as tablet जो है वो यूज़ किए जाते हैं। अब समझते हैं कि ये मेडिकेशंस कैसे यूज़ की जाती है। तो जब आप ये मेडिसिन्स परचेस करते तो जो निक्सोसिड का जो कंटेनर होता है उसी के ऊपर ये डायरेक्शन आपको लिखे हुए मिलेगी कि इसके इंडिकेशंस भी लिखे, मतलब कि कहाँ पे आप यूज़ करोगे, कि सॉर इरेक्टेशंस मतलब कि खट्टी डकार आना, हार्ट बर्न मतलब कि सीने में जलन होना, हैवीनेस जैसा फील होना, फ्लैटुलेंस, हाइपर एसिडिटी सभी में। और डोजेस भी लिखा है कि five M L four times a day, मतलब कि पाँच एम एल जितना आप लेंगे एडल्ट के अंदर, कि पाँच एम एल जितना जो है वो आप ले सकते हैं four times in a day के दिन में चार बार। कि आप सुबह ले सकते हैं, फिर आफ्टरनून में ले सकते हैं, उसके बाद आप इवनिंग में भी ले सकते हैं और नाइट में। तो चारों चार समय, चारों टाइम जो है वो आप दिन में ले सकते हैं और हर टाइम जो है वो पाँच एम एल जितना आप लीजिए। तो मैक्सिमम आप एक दिन में ये मेडिकेशन जो है वो ट्वेंटी एम एल जितना ले सकते हैं कि पाँच एम एल मॉर्निंग में लेते हैं, पाँच एम एल आफ्टरनून में, फिर पाँच एम एल जितना आप शाम को लेते हैं और पाँच एम एल रात को सोते समय। तो इस तरह से ट्वेंटी एम एल जितना आप जो है वो लेंगे। बट खास ध्यान ये रखना है कि ऐसा नहीं करना है कि दिन में एक ही बार ट्वेंटी एम एल ले ले आप और बाकी के समय ना ले, तो उसकी कोई आपको प्रॉपर इफेक्ट नहीं मिलेगी। तो पूरे दिन अच्छी इफेक्ट के लिए चार टाइम इसको लेना सही से ज़रूरी है, because ये जो है वो प्रॉपर जो है उसका डोज है। तो ये होगा एडल्ट डोज। चिल्ड्रंस के बारे में जाने तो उससे हाफ कर देना है कि जो एडल्ट डोज समझे कि पाँच एम एल है तो उससे हाफ 2.5 एम एल जितना आप जो है वो चिल्ड्रन को दे सकते हैं और उनके लिए दिन में पूरा डोज हो जाएगा टेन एम एल। तो मैक्सिमम इनके लिए हो जाए एडल्ट के लिए twenty M L per day, जबकि जो चिल्ड्रंस है उनके लिए होगा टेन एम एल जितना एक दिन के अंदर। तो इस तरह से उसका डोज है सिरप के बारे में। अब समझे कि आपको सिरप सूटेबल नहीं है और आप जो है उसके टैबलेट लेते हैं, तो टैबलेट्स का एडल्ट डोज हम समझे तो दो टैबलेट्स लेनी होती है दिन में चार बार, कि फोर टाइम्स अ डे, और हर बार आपको लेनी है दो टैबलेट। तो जैसे अभी हमने बात की कि morning, afternoon, evening and night के समय, तो हर टाइम आपको दो टैबलेट जो है वो उसके लेने होते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर जो है उसका डोज बनता है कि मैक्सिमम दिन में जो है वो आप एट जितनी टैबलेट्स जो है इसकी खा सकते हैं। और एडल्ट अब समझो कि एक्यूट कंडीशन से, मतलब कि और ज़्यादा कंडीशन ज़्यादा ख़राब है, ज़्यादा एसिडिटी जैसा फील होता है, ज़्यादा ऐसी गंभीर परिस्थिति है, तो उस वक्त आप दो से तीन घंटे के टाइम इंटरवल पे दो टैबलेट्स जो है वो ले सकते हैं कि तीन घंटा जितना हुआ तो दो टैबलेट ले ले, फिर से तीन घंटे के बाद दूसरी दो टैबलेट ले ले। तो उस तरह से आप समझो कि गंभीर परिस्थिति में दो से तीन घंटे के टाइम इंटरवल पे भी ले सकते हैं। और नॉर्मल कंडीशन है तो एटलीस्ट सिक्स आवर के टाइम डिफरेंस में दो टैबलेट जो है वो लेनी चाहिए कि जिस टाइम पे आप फर्स्ट टैबलेट फर्स्ट दो टैबलेट लेते हैं तो सेकंड दो टैबलेट के बीच में एटलीस्ट छः आवर का जो है वो डिफरेंस होना चाहिए। तो टैबलेट वन और फर्स्ट डोज उसका, सेकंड डोज, थर्ड और ये फोर्थ डोज, तो सभी के बीच में ये जो गैप जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए एटलीस्ट सिक्स आवर की, कि जिससे आप ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर टोटल जो है उसके चार डोज जो है वो ले पाए। तो इस तरह से प्रॉपर डोज जो है वो उसका आपको समझ कर लेना होता है। आगे समझे उसके चिल्ड्रंस के लिए, तो चिल्ड्रंस के लिए जो हाफ कर देना है एडल्ट डोज से, तो प्रॉपर डोज की हाफ मतलब कि दो टैबलेट चार टाइम लिया जाते हैं एडल्ट के अंदर, तो यहाँ पे वन टैबलेट दी जाती है दिन में फोर टाइम्स। तो इस तरह से हो जाएगा चिल्ड्रंस का डोज। बट चिल्ड्रंस के अंदर भी सेम कंडीशन, प्रॉपर आपको मेंटेन करना है सिक्स आवर का gap between the two dose की, दो डोज के बीच में हमेशा छः घंटे का डिफरेंस रखना चाहिए ये मेडिकेशन को लेते समय। अब समझते हैं उसके साइड इफेक्ट के क्या इसके कोई साइड इफेक्ट है, तो उसका आंसर है नो, नो साइड इफेक्ट्स। ये एक होम्योपैथिक मेडिकेशन है और उसके अंदर जो हर्बल इंग्रेडिएंट्स है उसके कोई साइड इफेक्ट आपकी बॉडी पे नहीं है। सेफ मेडिकेशन है with no any toxicity on body के, इसके आपके बॉडी पर कोई ऐसे गंभीर या फिर विपरीत असर नहीं होती। जैसे कि हम एंटासिड मेडिकेशन समझते हैं कि जो एच टू ब्लॉकर्स हम सीखा था कि वो भी एसिडिटी, हाइपर सेंसिटिविटी में वगैरह में यूज़ होते हैं। प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स के बारे में भी हमने सीखा था, तो उन सब मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह रहती है। बट ये जो रेमेडी है ये जो मेडिकेशन है वो हर्बल होने के कारण उसके कोई साइड इफ़ेक्ट डेवलप नहीं होते और सेफ़ है यूज़ के लिए जब आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स है कि जो अभी हमने डिस्कस किया। बट एक चीज़ ध्यान रखिए आप कि कभी भी हायर डोज में कहीं यूज़ ना करें कि जो अभी मैंने आपको डोज सही से समझाया उसी डोज में लेनी चाहिए, because कोई भी चीज़ जब हाई डोज में हो जाती है तो उसके कारण कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशंस होती ही है कि चाहे उसकी नोटिस हुई ऐसी कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो, बट समझो कि आप उसका मिसयूज़ कर लेते हैं, जितनी मात्रा में लेनी है उससे अधिक मात्रा में ले लेंगे तो ज़रूर आपको कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशंस होंगे। So always use the proper dose to avoid the side effect of medicine. किसी भी मेडिकेशन को यूज़ करें तो हमेशा उसके प्रॉपर डोज को ही सिलेक्ट करें कि जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो आपको ना हो। तो ये था हमारा लेक्चर स्पेशली निक्सोसिड के टैबलेट्स एंड सिरप्स के बारे में। तो ऐसे ही अलग-अलग लेक्चर और उनके पीपीटी एंड पीडीएफ्स को एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऐप के ऊपर मेडिसिन्स के कोर्स के अंदर की, जहाँ पे आप उनके बेसिक यूज़ के बारे में सीखेंगे, डोज क्या होता है, साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह और कौन से अलग-अलग वार्निंग्स रहती है वो मेडिकेशन को यूज़ करने पर। साथ ही उनके पीडीएफ आपको एक्सेस करने को मिलेंगे, पीपीटी फाइल, VIDEO LECTURE और प्राइस तो है वो काफ़ी अफोर्डेबल है। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए ये कोर्स को। क्वेरी हो तो ये नंबर पे व्हाट्सएप करके आप सॉल्व कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.